नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो रेलवे गवर्नमेंट का एक मोनोपोली कंपनी है। आप कहेंगे सर मोनोपोली क्यों? देखिए मोनोपोली वही कंपनी को बताया जाता है कि उस सेक्टर में और कोई एंटर नहीं हुआ है और उस सेक्टर में अभी भी वो लीडर है और उस सेक्टर में वो अकेला ही काम कर रहा है और उस सेक्टर का बिजनेस हमेशा चलते रहेंगे। तो इस तरीके से कंपनी को मोनोपोली कंपनी कहा जाता है। तो ऐसा कौन सा कंपनी है जो रेलवे सेक्टर के ऊपर है और कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट आ चुके हैं। इस अपडेट को प्लीज़ लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि आपको मैं ये जो पॉइंट्स है आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो शायद आपको, शायद आप जानते भी होंगे, शायद वो नहीं जानते होंगे, क्योंकि आपको इस कंपनी के प्राइस अगर सस्ते में मिले तो हमेशा इस तरीके से कंपनी के ऊपर एंटर होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना होगा और कौन सा वो न्यूज है उसी के बारे में डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, अभी जाके कर लीजिए। और टेलीग्राम को भी ज्वाइन नहीं किया तो जरूर जाके ज्वाइन कर लीजिए और बेल आइकन को हिट करके ऑल भी कर दीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो देखिए कंपनी का नाम कौन सा है? कंपनी का नाम है IRCTC। आप सभी जानते हैं IRCTC जो है एक टिकटिंग का बिजनेस करते हैं और एक, अ, कैटरिंग का बिजनेस करते हैं। तो Indian railway catering tourism and corporation, sorry tourism corporation. तो इस कंपनी के बारे में आज बात करूंगा, क्योंकि कंपनी ने, अ, एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया। क्योंकि आप सभी जानते हैं IRCTC जो है वो गवर्नमेंट कंपनी है, इसका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सेदारी गवर्नमेंट के पास दिखेगा। तो गवर्नमेंट के पास कोई भी कंपनी हो तो एक पॉइंट आपको हमेशा याद रखना होगा, गवर्नमेंट उस कंपनी के ऊपर कभी भी कुछ भी डिसीजन लेता है और वो डिसीजन ज़्यादा से ज़्यादा देखा जाए तो गलत होता है। आप कहेंगे सर ऐसे क्यों बता रहा है, मैं आपको प्रूव भी करा दूंगा। चलो मैं आपको प्रूव कराने वाला हूँ क्यों गलत है, उसका डिसीजन क्यों गलत होता है, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम उसका डिसीजन गलत होता है, क्यों होता है, चलो उसी के बारे में डिस्कशन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ, वो क्या है? वो है OFS। बहुत सारे दोस्त जानते हैं, बहुत सारे दोस्त जानते भी नहीं है OFS क्या होते हैं। Offer for sale. Offer for sale क्या होते हैं? देखिए यहाँ पे ऑफर फॉर सेल का मतलब है कि मान के चलिए आप किसी प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं तो वो मतलब बेचा मतलब बेचा नहीं जा रहा है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑफर देना पड़ेगा। आप अमेजन फ्लिपकार्ट से तो कोई ना कोई माल खरीदारी करते ही है, तो वहाँ पे आपको ऑफर दिया जाता है, प्रोडक्ट के ऑफर मतलब प्राइस डिस्काउंट दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? ज़्यादा से ज़्यादा वो माल बेचा जाए। तो सेम टू सेम यहाँ पे भी स्टॉक के ऊपर, कंपनीज के ऊपर OFS लिया जाता है कि उसका जो कंपनी के ऊपर जो हिस्सेदारी है उस हिस्सेदारी से कुछ परसेंटेज कंपनी बेचना चाहते हैं। तो अगर वो कंपनी के परसेंटेज बेचेंगे तो उसको तो भी ऑफर देना पड़ेगा ना, उसको भी तो कम पैसे में बेचना पड़ेगा। तो इसीलिए ऑफर लिया जाता, मतलब लिया, ले आते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट कंपनी ही OFS लेके आते हैं।
क्योंकि मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, ओएफएस जब ले आते हैं ना, तब जितने सारे इन्वेस्टर इन्वेस्ट करके रखे हैं उसके उसके तो बाट लग जाता है। क्यों बाट लग जाता है मैं आप, ये आपको दिखाता हूँ। दिग्गज वेबसाइट माइंड के ऊपर इस न्यूज को पब्लिश किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं centre to offered up to five percent stake IRCTC via OFS, floor price fixed 680। ध्यान से देखना, मैं आपको इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से देखने के लिए बोला क्योंकि बहुत सारे चीज मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखिए कंपनी क्या करने वाला है, पाँच परसेंट स्टेक बेचने वाले हैं IRCTC का, भाया किसके माध्यम से, ओएफएस के माध्यम से, मतलब ऑफर फॉर सेल के माध्यम से। तो ऑफर फॉर सेल दे रहा है तो इसका मतलब उसको भी तो डिस्काउंट में देना पड़ेगा ऑनलाइन के बिजनेस की तरह। तो डिस्काउंट में कितना है, 680 रुपीज़ में इसका प्राइस बैंड रखा गया है। मतलब कंपनी बता रहा है कि आप पंद्रह पाँच परसेंट स्टेक में बेचने वाला हो, अगर आप खरीदना चाहते हैं तो 680 रुपीज़ में आपका प्राइस एक शेयर का कीमत पड़ेगा। तो सोचिए जितने सारे लोगों ने पहले से निवेश करके रखे हैं 730 रुपीज़ के आसपास, 730 रुपीज़ के आसपास चल रहा है, वो 680 में बेचने वाला है। तो यहाँ पे जो ये दोनों के बीच में मान के चलिए ओएफएस कल आ जाता है और इसका प्राइस बैंड क्लोजिंग हुआ था इस प्राइस में, तो ये जो दोनों के बीच में जो अंतर है, ये अंतर घट जाएगा, प्राइस का एडजस्टमेंट हो जाएगा, तो थोड़ा सा आपको नीचे देखने को मिलेगा। तो यही चीज़ आपको मैं बताने वाला था कि गवर्नमेंट ये जो डिसीजन लेता है ना, बहुत गलत डिसीजन है, क्योंकि ओएफएस के माध्यम से माल जब बेचा जाता है, जितने सारे लोग पहले से निवेश करके रखे हैं उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम्स है, क्योंकि उसको ज़्यादा प्राइस में नहीं, ज़्यादा प्राइस में वो खरीद के रखे थे, शेयर और भी गिरेंगे और भी एडजस्टमेंट हो जाएगा। तो आप कहेंगे सर ओएफएस पॉजिटिविटी क्या है? ऑब्वियसली पॉजिटिविटी भी है। आप भी इस ओएफएस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आप भी सस्ते दामों में इस कंपनी का शेयर खरीदना चाहते हैं तो आपको सस्ते दामों में मिलेगा। तो सस्ते दामों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ओएफएस के लिए अप्लाई करना जरूर कर सकते हैं। तो आपको किस तरीके से अप्लाई करना होगा, जब ओएफएस ओपन किया जाएगा आपको भी एक मेल आएगा, उस मेल के माध्यम से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो अलग बात है। जैसे आईपीओ में आप अप्लाई करते हैं, आईपीओ आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा उसका कोई गारंटी नहीं होता। सेम टू सेम ओएफएस भी आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा उसका कोई गारंटी नहीं। अगर मिल जाए तो आपको सस्ते दामों में कंपनी का प्राइस देखने को मिलेगा। तो मेरे कहने का मतलब है कंपनी एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया, जिस डिसीजन मेरे हिसाब से ऑब्वियसली नेगेटिव है, आपके हिसाब से क्या है मुझे ज़रूर कमेंट करना। और मेरे इस वीडियो को आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि बहुत सारे डेटा फाइंड आउट करने के बाद आपके सामने मैं वीडियो लेके आता हूँ, तो थोड़ा सा तो एफर्ट मुझे भी चाहिए, तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो इस कंपनी के फ्यूचर क्या है उसके बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो कंपनी के फ्यूचर में एक ही चीज़ कहूँगा, कंपनी एक मोनोपोली बिजनेस करने वाला कंपनी है। छोटा मोटा कंपनी मत समझ लेना। 58,700 करोड़ का मार्केट कैप है। 58,700 करोड़ का मार्केट कैप होने के नाते भी कंपनी का पी रेशियो मुझे बहुत हाई लगा, क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी एक पीएसयू कंपनी होने के नाते इतना हाई पी रेशियो मुझे खूब मतलब बहुत कम कंपनीज में देखने को मिला।
कंपनी का return of equity, return of capital employed best level में देखने को मिला। कंपनी में कोई भी कर्जा नहीं है, ये सबसे बड़ा खासियत है कंपनी का। कंपनी का एनुअल इनकम 660 करोड़ के आसपास, पैंसठ करोड़ के आसपास देखने को मिला है। कंपनी का जो मतलब सेल्स का ग्रोथ है वो 139% के आसपास है। प्रॉफिट ग्रोथ भी 101 1 1 तो मतलब 111% के आसपास देखने को मिला है। कंपनी के वैल्यूएशन के हिसाब से मुझे हाई हाई वैल्यूएशन देखने को मिला। क्यों? एक रुपया कमाने के लिए कंपनी को 20 रुपया इन्वेस्टमेंट करना पड़ रहा है। ऑब्वियसली एक हाई वैल्यूएशन में जरूर कहूँगा। कंपनी आपको 42% के आसपास डिविडेंड भी दे चुके हैं। अगर कंपनी का बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो कंपनी का बैलेंस शीट में दो चीज़ आपको दिखाऊंगा। रिजर्व कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है। कंपनी का कर्जा एक भी रुपीज़ नहीं था, अभी 180 रुपीज़ के आसपास कंपनी कर्जा लिया और वो भी कर्जा देखा जाए तो कंपनी के शॉर्ट टर्म कर्जा नहीं है, लॉन्ग टर्म आप देखेंगे तो बॉरिंग जो है आप दो तरीके से कर्जा आपको देखने को मिलेगा, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म जरूर कहूँगा। कंपनी यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए ही कर्जा लेकर रखा। कंपनी कैश फ्लो को भी अच्छी तरीके से मेंटेन भी करता है, कंटिन्यूसली कंपनी कैश फ्लो को मेंटेन करता है। कंपनी एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से आपको क्या दिया, कंपनी स्प्लिट भी किया, डिविडेंड भी कंटिन्यूसली साल भर में दो बार तीन बार करके डिविडेंड भी देते हैं। ऐसे नहीं कि कंपनी ने प्रॉफिट मेंटेन नहीं किया, कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन किया। थोड़ा सा बीच में प्रॉफिट थोड़ा सा डाउन हो गया था, उसके बाद फिर से वो रिकवरी भी किया। इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ, आप देख सकते हैं प्रोमोटर के बाद सबसे ज़्यादा होल्डिंग किसके पास है, एफआईएस के पास, सॉरी सबसे ज़्यादा होल्डिंग पब्लिक के पास है। एफआईएस और डीआईएस ने छोटा मोटा माल उठा के रखा, पहले वो ज़्यादा माल उठा के रखे थे और शेयर के उस उन्होंने बेच दिया। तो देखिए प्रोमोटर के पास कितना होल्डिंग था, 87% का होल्डिंग था। वो धीरे धीरे माल बेच के 67% हो चुके हैं। यहाँ से भी 5% माल बेचा जाएगा तो देखा जाए तो 61.40% के आसपास होल्डिंग देखने को मिलेगा गवर्नमेंट के पास। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। अभी चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से लेकर तो धमाका कंपनी ने परफॉर्मेंस किया। कंपनी ने बहुत शानदार रिटर्न दिया कम टाइम में। उसके बाद देखिए जिस तरीके से रिटर्न दिया उस तरीके से क्रैश भी हुआ। तो यहाँ पे दो रेंज आपको मैं बता रहा हूँ, इस रेंज को अगर तोड़ेगा तभी कुछ डिसीजन लेना, क्योंकि यहाँ पे जो लोअर साइड है 575 रुपीज़ के आसपास और अपर साइड जो है 805 रुपीज़ के आसपास। इसके बीच में कंपनी अभी ट्रेड कर रहा है, मेरे हिसाब से यहाँ पे टच करेगा, उसके बाद रिटेस्ट करेगा। अगर उसको ब्रेकआउट यहाँ पे करता है तो एक नेक्स्ट लेवल देखने को मिलेगा करीबन करीबन 910 रुपीज़ के आसपास। अगर उस लेवल को तोड़ता है तो यहाँ पे बिग हाई देखने को मिलेगा करीबन हज़ार ग्यारह सौ रुपीज़ के आसपास देखने को मिल सकता है। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। तो ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, कोई बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था। एक बार रिसर्च करना, उसके बाद निवेश करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।